नमस्कार, स्वागत है आपका लाइफ खबर में और मैं हूँ आपके साथ नाजनेन खान तो चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर पुलिस का एक बेरहिम चेहरा ताजनगरी आगरा में देखने को मिला जहां पर पुलिस के सामनी जब एक दिव्यांग फर्यादी अपनी फर्याद लेकर आये तो पुलिस ने दिव्यांग के साथ ऐसा वहवार किया जिसे सुनकर शायद आपकी रुह काप जाएगी पुलिस ने पहले दिव्यांग को गाली दे कर हड़काया और उसके बाद भी जब उसका दिल नहीं भरा तो पुलिस ने दिव्यांग होने का उसका मजाक बना दिया फरुकाबाद ने बढ़ती महंगाई से पेट्रोल डीजल की कीमतों में लगातार हो रही बढ़ोतरी से परशान लोगों की समस्याओं को लेकर किसान यूनियन कारेकरताओं ने विरोध मार्च निकाला साथ ही कारेकरताओं ने कहा कि भाजपत चुनाओं के दौरान अच्छे दिन लाने का वादा किया था लेकिन पेट्रोल डीजल की बढ़ती किमतों ने आम जंता की कमर तोड़कर रखती है कि अधिवाल की का जो मरा को कहा है कि अदाम बढ़ना है डीजल पेट्रोल में काफी बड़ोत्री हो गई है जिससे खिराय भाड़े में महेंगाई हुई है जब भाड़े महेंगाई हुई है तो इस रिदाब से सभी बस्तूओं के मूल बढ़ेंगे इसके अलावा जो है अलेक्टर लाए थे और अर्थे जो है रष्टा चार और महेंगाई के थे लेकिन आप समझ लेजिए कि महेंगाई का जुम्मेदार कौन है जो जुम्मेदार था महेंगाई का आका उसे कि अर्थे परुकाबाद जिले के एसोसियेशन चुनाव के लिए मद्दान शुरू हो गया है वहीं चुनाव की कड़ी निगरानी रखने के लिए 18 अधिवक्ताओं की टीम भी लगाई गई है जिसमें तकरीबन 1529 मद्दाता वोट डालेंगे जहां एसोसियेशन में चुनाव संपन क तराने के लिए तीन संसदिय चुनाव समिती का गठन भी किया गया है साथी मद्दान के दौरान गडबड़ी ना हो इसके लिए निगरानी समिती के बकीलों को तैनाद भी किया गया है फरजी मद्दान ना हो इसके लिए LID डिस्प्ले भी लगाई जाएंगे चुनाव दिवाज भाई आपकी हैं बोटिंग तल हुए है काई का चुनाओ है और कितने मददर इसमें 1529 मददर आगा है और 29 कुल प्रत्यासी हैं बोटिंग भी जागी 8 बजे से 5 बजे तक की बोटिंग होगा है मतगरना कब होगी फलाल खबरों में इतना ही बागी खबरों के लिए देखते रहे हैं लाइफ कबर नमस्कार